कुछ गैराज से शुरू होते हैं, कुछ फ्लोर से शुरू होते हैं, कुछ छोटे से एरिया से शुरू होते हैं। ऑफिस सेटअप जब तक आप चेंज ना करें, जब तक आपका बिजनेस, अब मैं वो marketing करूंगा जो बड़ी बड़ी कंपनीज करती है। कॉम्पिटिटिव इंडस्ट्री में जरूर चेक करें कि आपका कॉम्पिटिटर, तो आप बिजनेस में आसानी से ग्रो कर सकते हैं। हाय फ्रेंड्स, मैं doctor Amit Maheshwari, CEO Metas Overseas Limited, आप सभी का स्वागत करता हूं startup ग्रोथ स्ट्रेटेजी की इस वीडियो में। फ्रेंड्स, आप जानते हैं कि 100 में से सत्तानवे startup अपने पहले कुछ वर्षों में ही समाप्त हो जाते हैं और केवल तीन प्रतिशत startup आगे सर्वाइव कर पाते हैं और सक्सेस की ओर पहुंच पाते हैं। इसके पीछे कारण क्या है, इसी विषय पर आज हम बात करने वाले हैं कि हम कौन से ऐसे सिद्धांत अपनाएं, कौन से ऐसी चीज़ों को फॉलो करें कि हम भी तीन प्रतिशत सक्सेस startup की लिस्ट में अपने नाम को शुमार कर सकें। तो सबसे पहली बात जो मैं आपको कहने जा रहा हूँ वो क्या है, कोर टीम। फ्रेंड्स, एक startup में ना उसकी सक्सेस के लिए सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो तो उसकी कोर टीम। और कोर टीम में कितने लोग होने चाहिए, ये बात मार्क जुकरबर्ग ने एक एग्जाम्पल के रूप में बताई थी कि अगर आप अपनी कोर टीम की मीटिंग करें तो मीटिंग समाप्ति के बाद आपकी मीटिंग में आए हुए सभी लोगों का पेट दो पिज़्ज़ा में भर जाना चाहिए। मतलब आपकी कोर टीम की स्ट्रेंथ है ना वो मजबूत होनी चाहिए, लेकिन नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ बहुत ज़्यादा नहीं होने चाहिए। सिर्फ इतने होने चाहिए कि दो पिज़्ज़ा से ही उन सभी का पेट भर जाए, जो आपकी कंपनी में आपकी सक्सेस के लिए आपके साथ कदम से कदम मिलाकर आपके साथ काम करें। दूसरा, ऑफिस सेटअप। फ्रेंड्स, बहुत सारे startup बहुत कुछ गैराज से शुरू होते हैं, कुछ फ्लोर से शुरू होते हैं, कुछ छोटे से एरिया से शुरू होते हैं, कुछ बाथरूम से शुरू होते हैं, कुछ अपने स्टोर रूम से शुरू होते हैं। लेकिन उनमें से बहुत सारे startup जैसे ही एस्टेब्लिश होना शुरू करते हैं वो अपने ऑफिस सेटअप को बनाने के लिए प्रयास करना शुरू कर देते हैं और अपनी इनकम का बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट वो ऑफिस सेटअप में लगा देते हैं, जो इनिशियल फेज पर एक तरह से डेड इन्वेस्टमेंट होती है। इसीलिए मार्क जुकरबर्ग कहते हैं कि अगर आप सक्सेस हासिल करना चाहते हैं तो जो आपका ऑफिस सेटअप है ना, उस पर बहुत बड़ी कॉस्ट आपको इन्वॉल्व नहीं करनी है। क्यों? क्योंकि ये कॉस्ट आप अपने बिजनेस के एक्सपेंशन के लिए, बिजनेस में ग्रोथ के लिए, बिजनेस में फाइनेंस को मैनेज करने के लिए, बिजनेस में आने वाले उतार चढ़ाव को मैनेज करने के लिए बचा के रखें। ऑफिस सेटअप जब तक आप चेंज ना करें, जब तक आपका बिजनेस वेल एस्टेब्लिश ना हो जाए और उसका टर्नओवर इतना ना हो जाए कि आने वाले कुछ महीने भी यदि आपके पास काम ना हो तो आप आपस आ, आसानी से सर्वाइव कर पाएँ। इसके अलावा नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है वो है ऑपरेटिंग कॉस्ट। हर एक बिजनेस की ना एक ऑपरेटिंग कॉस्ट होती है, एक होती है फिक्स ऑपरेटिंग कॉस्ट और एक होती है वेरिएबल ऑपरेटिंग कॉस्ट। फ्रेंड्स, अगर आपने अपने ऑफिस सेटअप को एक्सटेंड कर दिया, बड़े एरिया में आप ले गए या प्राइम लोकेशन पर आप ले गए या वहाँ ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आपने लगा दिया, तो आपकी जो फिक्स कॉस्ट है ना वो लगातार बढ़ती जाएगी। मान लीजिए आपकी साइट रेंटेड है और पहले आपने जो साइट ली थी उसका बीस हज़ार रुपये रेंट था, लेकिन आपको लगा कि मेरा बिजनेस सेट होता जा रहा है, आपने एक लाख रुपए रेंट पर दूसरी साइट ऑक्यूपाई कर ली, तो ऐसे में आपकी जो फिक्स कॉस्ट है ना वो बढ़ जाने वाली है। दूसरा, आपकी कोर टीम। अगर आपकी कोर टीम के नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ मान लेते हैं one two three four five, पाँच लोगों के साथ आपने बिजनेस शुरू किया, तो आपकी कोर टीम में ये पांच लोग रहने चाहिए ताकि ये आपके की एम्प्लॉयज़ के रूप में आपके साथ काम कर सकें। और यदि यहाँ पर आप नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ को बढ़ाना शुरू कर देंगे, six seven eight nine ten number of strength बढ़ाना शुरू कर देंगे, तो आपकी वेरिएबल कॉस्ट भी बढ़ती जाएगी। अगर आपका ऑफिस सेटअप बड़ा होगा तो आपकी variable cost in terms of electricity, maintenance, staff salary, वो सब कुछ बढ़ता जाएगा, जिसकी वजह से आपके ऊपर बर्डन ऑफ एक्सपेंसेस बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से आपके startup के फेल होने की संभावनाएं कई गुना ज़्यादा हो जाएंगी। इसलिए हमें करना क्या है, हमारी कोर टीम की जो स्ट्रेंथ है वो फिक्स रखनी है। ऑफिस सेटअप को बहुत जल्दी चेंज नहीं करना जब तक आपके पास एक्स्ट्रा सरप्लस मनी ना हो बिजनेस के एक्सपेंशन के बाद। उसके अलावा ऐसा प्रयास करना है कि आपकी ऑपरेटिंग कॉस्ट कम से कम हो। जितनी कम से कम ऑपरेटिंग कॉस्ट होगी उतना ज़्यादा आपके पास फंड अवेलेबल होगा अपने startup को तेज़ी से आगे बढ़ाने के लिए। उसके अलावा आपको अपना फंड इन्वॉल्व करना है प्रोडक्ट डेवलपमेंट पे। आपके प्रोडक्ट्स जो आपने डेवलप किए हैं वो तीन स्टेज में होते हैं, अल्फा, बीटा और गामा स्टेज, तीन स्टेज पर होते हैं। अगर आपका अल्फा अल्फा लेवल का आपका प्रोडक्ट है तो आप उसको रेगुलर डेवलप करते रहें। कॉम्पिटिटिव इंडस्ट्री में ज़रूर चेक करें कि आपका कॉम्पिटिटर क्या एक्स्ट्रा फीचर, क्या एक्स्ट्रा बेनिफिट, क्या एडवांटेज उस प्रोडक्ट में दे रहा है जिसकी वजह से कंज्यूमर उसके प्रोडक्ट खरीद रहा है। कहते हैं ना कि जितना ज़्यादा प्रोडक्ट में रिसर्च एंड डेवलपमेंट करेंगे उतना ज़्यादा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन भी कम हो जाएगी और उतना अच्छा आपका प्रोडक्ट होगा और उतनी ही ज़्यादा आपकी सेलिंग प्राइस बढ़ने की संभावना भी होगी। उसके अलावा कस्टमर फीडबैक, अभी एक startup के अंदर प्रॉब्लम क्या रहती है कि अगर कस्टमर कोई भी फीडबैक देता है ना तो वो प्रयास करता है कस्टमर से बचने का। ऐसे लोगों को कॉन्टैक्ट करने में हर कंपनी को प्रॉब्लम होती है जो वहाँ पर कंपनीज की कमियों को बताते हैं। वो कहते हैं निंदक नेरे राखिए। आपके पास ऐसे कस्टमर होने चाहिए जो आपको रेगुलर फीडबैक देते रहें प्रोडक्ट से रिलेटेड, ताकि जब आप अपने प्रोडक्ट को डेवलपमेंट की ओर ले जाएं तो उस फीडबैक के आधार पर प्रोडक्ट को और आप अपग्रेड करते जाएं। साथ साथ लो कॉस्ट marketing पर आपको फोकस करना है। क्या होता है, एक startup जैसे ही बिजनेस को एस्टेब्लिश करता है तो उसका प्रयास होता है अब मैं वो marketing करूंगा जो बड़ी बड़ी कंपनीज करती हैं, boards, hoarding, FM, TV, radio, unipoles, इस तरह के एक्सपेंसिव एडवर्टीजमेंट करना शुरू कर देता है, जिसकी वजह से उससे ऑपरेटिंग कॉस्ट बढ़ जाती है और रेशियो ऑफ प्रॉफिट घट जाता है। इसीलिए हमें क्या करना है, हमें लो कॉस्ट marketing स्ट्रेटेजी अपनानी है। अब लो कॉस्ट marketing स्ट्रेटेजी में दोनों तरह की स्ट्रेटेजी आती है, चाहे वो ऑफलाइन marketing हो चाहे ऑनलाइन marketing हो। marketing की स्ट्रेटेजी के लिए क्या क्या तरीके अपनाने हैं उसके लिए मैंने सेपरेट वीडियो दिया हुआ, उसको आप ज़रूर देखें। उसके अलावा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो क्या है, लीड्स का फॉलोअप। फ्रेंड्स कहते हैं ना कि अगर आपके पास एक हज़ार लीड आई हैं तो मैं गारंटी से कहता हूं कि हज़ार में से केवल पाँच से दस परसेंट के लोग ही कन्वर्ट होने वाले हैं। अब हमें क्या करना है, लीड के फॉलोअप की स्ट्रेटेजी को चेंज करना है, आपके कंज्यूमर को रेगुलर फॉलो करना है। और आप जानते हैं कि जब हम लीड को फॉलो करते हैं तो तीन ही तरह के क्लाइंट आते हैं, hot lead, cold lead and warm lead. आपको ये आइडेंटिफाई करना है कौन कौन सी हॉट लीड है, कौन सी वार्म लीड है और कौन सी कोल्ड लीड है। हॉट लीड पर इंस्टेंट काम करना है, वार्म लीड पर रेगुलर फॉलोअप करना है और कोल्ड लीड को वार्म और हॉट में कन्वर्ट करने के लिए निरंतर प्रयास करना है। लीड्स को फॉलोअप की स्ट्रेटेजी के लिए भी सेपरेट वीडियो मैंने यहाँ पर मेरे चैनल पर दी हुई है, उसको आप जरूर देखें। sales क्लोजिंग स्किल्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है।
क्योंकि फ्रेंड्स, marketing की टीम एडवर्टाइजमेंट के थ्रू आपने बहुत सारी लीड तो जनरेट कर ली, अगर आप सही तरीके से उसको क्लोज नहीं कर पाएंगे तो आपका बिजनेस कन्वर्ट होने वाला नहीं है। किसी भी प्रोडक्ट या सर्विस में सबसे इंपॉर्टेंट है उसकी सेल, और sales क्लोजिंग स्किल्स का मतलब है आपका जो सेल्समैन है, आपका जो marketing एग्जीक्यूटिव है, आपका जो पर्सन जो क्लाइंट से डील कर रहा है, उसको प्रोडक्ट की पूरी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, प्रोडक्ट के फीचर पता होने चाहिए, उस प्रोडक्ट को कंज्यूमर से क्या फ़ायदा हो सकता है वो पता होना चाहिए, और नेगोशिएशन स्किल्स में वो व्यक्ति एक्सपर्ट होना चाहिए। अगर sales क्लोजिंग स्किल्स बढ़िया होंगी तो आपका sales कन्वर्जन रेशो भी ज़्यादा होगा। इसका मतलब हमें दो काम करने हैं, एक तो नंबर ऑफ लीड को बढ़ाना है, हज़ार से पंद्रह सौ, दो हज़ार, ढाई हज़ार, तीन हज़ार नंबर ऑफ लीड बढ़ानी है। दूसरा जो पाँच से दस परसेंट है वो दस से बारह परसेंट हो जाए, बारह से पंद्रह परसेंट हो जाए। मतलब अगर आपका कन्वर्जन रेशो भी बढ़ जाए और लीड्स भी बढ़ जाए तो आप बिजनेस में आसानी से ग्रो कर सकते हैं। उसके अलावा लो कॉस्ट ऑपरेशन, आपके बिजनेस का ऑपरेटिंग कॉस्ट मैंने अभी पहले भी बताया था, आपका ऑपरेशनल कॉस्ट बहुत कम होना चाहिए। और वो कैसे होगा? जब आपके fixed overhead and variable overhead दोनों ही कम होंगे। यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि कौन-कौन से ऐसे खर्चे हैं जिन्हें आप बचा सकते हैं, कौन-कौन से ऐसे काम हैं जिसमें वही जिम्मेदारी अपने एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज़ को देकर आप अपनी कॉस्ट को कम कर सकते हैं, ये भी आपको फॉलो करना है। उसके अलावा फाइनेंस मैनेजमेंट, अभी प्रॉब्लम क्या है, बहुत सारे Startups पैसा तो जनरेट कर लेते हैं लेकिन उनको उस पैसे को मैनेज करना नहीं आता, जिसकी वजह से जब मंदी होती है या काम कम होता है या sales कम होती है या ऑपरेटिंग कॉस्ट कवर नहीं कर पा रहे होते हैं तो उनको लैक ऑफ फाइनेंस की वजह से भी अपना बिजनेस बंद करना पड़ जाता है। फ्रेंड्स, बहुत सारे बिजनेस केवल इसी वजह से बंद हो जाते हैं क्योंकि उनको फाइनेंस की प्रॉब्लम नहीं है, उनके पास सही फाइनेंशियल मैनेजमेंट नहीं है। इसका मतलब आपको अपने टोटल टर्नओवर में जितना भी आपका प्रॉफिट होता है उसका 20 से 30% आपको हमेशा रिजर्व रखना है। किस लिए? ताकि जब आपको पैसे की ज़रूरत पड़े तो फंड आपके पास अवेलेबल हो। और कोशिश करनी है आपको ऐसे साथियों की तलाश करनी है जो आपके बिजनेस में एज ए इन्वेस्टर आपके साथ आकर आपसे हाथ से हाथ मिलाकर आपको आगे बढ़ाने के लिए निरंतर प्रयास करते रहें। ये कुछ स्टेप्स मैंने आपको बताए थे। अगर आप इन सभी स्टेप्स को आसानी से फॉलो करते हैं तो आपका startup कभी भी फेल नहीं होगा और आप उन 100 लोगों में से उन 3% लोगों की श्रेणी में आ जाएंगे जिनका startup 100% सक्सेसफुल होता है। 97% लोग जो गलती करते हैं वो गलतियां आपको अपने बिजनेस में नहीं करनी है। Startup से रिलेटेड बहुत सारे इंफॉर्मेटिव वीडियो मेरे इस चैनल पर ऑलरेडी दिए हुए हैं कि फंडिंग कैसे लाते हैं, sales कैसे ग्रो करते हैं, प्रोडक्ट को कैसे अपग्रेड करते हैं, क्लाइंट को फॉलोअप कैसे करते हैं, फॉलोअप के बाद डील क्लोज कैसे करते हैं, डील क्लोज के बाद में किस तरह से हम रिपीट ऑर्डर और रेफरेंसेस अपने कस्टमर से लेते हैं। ज़रूरत है चीज़ों को ठीक से समझने की और अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट करने की। इन सभी चीज़ों को मैंने अपनी कंपनी में इंप्लीमेंट किया और मेरी कंपनी ज्ञान ओवरसीज़ जो एक प्रोप्राइटरशिप फर्म थी, आज वो कंपनी इंडिया की सबसे बड़ी stainless steel modular kitchen manufacturing company बन गई और मेरी कंपनी का नाम है मेटास ओवरसीज़ limited from Gyan overseas. एक छोटी सी प्रोप्राइटरशिप फर्म एक लिमिटेड कंपनी के रूप में स्थापित हो गई और आने वाले समय में हम अपनी कंपनी का आईपीओ लेकर आएंगे और शेयर मार्केट में लिस्टेड होंगे। तो ये सारे वो तरीके हैं जिनको मैं अपनी लाइफ में प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करता हूँ। आपके मन में यदि कोई भी प्रश्न है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।